तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करते हैं मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कृषि पर्यवेक्षक 2023 को लेकर के कुछ बिंदुओं को लेकर हम बात करने वाले हैं, जैसे कि कृषि पर्यवेक्षक का क्या कार्य होता है, उसका जो वेतन है वो कितना होता है, योग्यता agriculture supervisor बनने के लिए क्या क्या होनी चाहिए, आयु सीमा कितनी होनी चाहिए, भर्ती प्रक्रिया है वो किस तरह से होती है, वह agriculture supervisor का सिलेबस किस तरह से होता है। तो इन बिंदुओं को लेकर हम बात करने वाले हैं। पहला बिंदु होने वाला है हमारा agriculture supervisor का जो कार्य होता है वो क्या होता है। तो दोस्तों agriculture supervisor है उसका कार्य है यानी कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी योजनाएं आती हैं उनको कृषकों को बताना, जिससे कि खेत में खेती बाड़ी कैसे करते हैं, पेड़ पौधों में जो कीट लगते हैं, इंसेक्ट लगते हैं, डिजीज लगते हैं, उनका नियंत्रण कैसे करें, खाद बीज की मात्रा कितनी दी जाती है, इस प्रकार का जो कार्य है वो agriculture supervisor का होता है। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों वेतन की, तो agriculture supervisor का जो वेतन होता है वो दो वर्ष तक तो लगभग दस हज़ार से और अट्ठारह हज़ार के बीच में होता है, ठीक है ना। उसके बाद में दो वर्ष बाद में उसका agriculture supervisor का जो वेतन है बीस हज़ार से लगभग पच्चीस हज़ार के बीच में agriculture supervisor का जो वेतन है वो हो जाता है, ठीक है ना। इसके अलावा बात करें दोस्तों agriculture supervisor बनने के लिए क्या-क्या योग्यताओं का होना जरूरी है, तो agriculture supervisor बनने के लिए ट्वेल्थ एग्रीकल्चर पास आउट होना चाहिए। उसी के साथ में यदि आप 18 साल को हो तो आप फॉर्म फिलअप है जो कर सकते हो। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों agriculture supervisor में जो एज लिमिट है वो कितनी की गई है, तो मिनिमम 18 साल से और मैक्सिमम 40 वर्ष तक के जो अभ्यर्थी हैं वो इसके अंदर फॉर्म फिलअप है वो कर सकते हैं। अब बात की जाए जो भर्ती प्रक्रिया है वो किस तरह से होने वाली है, कुछ मित्रों के क्वेश्चन आते हैं कि क्या इसमें इंटरव्यू होता है, मेडल मेडिकल होता है, तो दोस्तों इस प्रकार की कोई प्रक्रिया नहीं होता। इसके अंदर एक एग्जाम होती है, लिखित एग्जाम 300 नंबर की एग्जाम होती है, 100 प्रश्न आते हैं, ठीक है ना, यानी एक प्रश्न है वो 3 नंबर का आता है, ठीक है। और बात की जाए जो नेगेटिव मार्किंग है वो वन बाई थ्री होने वाली है। तो इस तरह से जो भर्ती प्रक्रिया है वो होने वाली है। इसके अंदर ना तो कोई मेडिकल होता है और ना ही कोई इंटरव्यू होता है। एक लिखित एग्जाम होती है, उसके बाद में आपका जैसे रिजल्ट आता है तो वैसे ही डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। वेरिफिकेशन के बाद में सीधे आपको ज्वाइनिंग है जो दे दी जाती है प्रोसेसिंग के अनुसार, ठीक है। अब बात की जाए दोस्तों agriculture supervisor का सिलेबस है वो किस तरह से होने वाला है, तो agriculture supervisor के अंदर तीन सब्जेक्ट आते हैं। पहला है हिंदी के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। हिंदी के कितने प्रश्न आते हैं, तो हिंदी के पंद्रह प्रश्न आते हैं, यानी कि एक प्रश्न तीन नंबर का तो पैंतालीस नंबर के आते हैं। अब बात की जाए जीके की, तो दोस्तों जीके के कितने प्रश्न आते हैं, तो जीके के आते हैं पच्चीस प्रश्न, ठीक है ना, पच्चीस प्रश्न यानी कि पचहत्तर नंबर के आते हैं। और बात की जाए एग्रीकल्चर का कितने प्रश्न आते हैं, तो एग्रीकल्चर के साठ प्रश्न आते हैं, ये एक सौ अस्सी नंबर के प्रश्न आते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से जो agriculture supervisor है उसका सिलेबस है, से agriculture supervisor आप बन सकते हो। यदि आप ट्वेल्थ पास आउट हो और आपकी जो एज है वो 18 वर्ष की है तो आप इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हो, ठीक है ना दोस्तों। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगे, अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए सभी मित्र दोस्तों का तहे दिल से धन्यवाद। Okay, bye bye.